हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Best Smartphone जो आप लगभग बीस हज़ार के आसपास परचेज कर पाएंगे। साथ ही इन सभी फ़ोन के प्रोज और कॉन्स भी आप लोगों को बताऊंगा, जिससे आप लोग एक अच्छा सा स्मार्टफोन सेलेक्ट कर सकें। इस वीडियो में आपको एक से बढ़ के एक स्मार्टफोन मिल जाएंगे, ज़बरदस्त डिस्प्ले, बेस्ट कैमरा और एक अच्छा गेमिंग प्रोसेसर वाला स्मार्टफोन मिल जाएगा। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। ये वीडियो को शुरू करते हैं, उससे पहले Technology Smartphone चैनल में आपका स्वागत है। पहला फ़ोन है Redmi Note 11 Pro Plus 5G, जिसकी प्राइस है बीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे रुपये, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। इस फ़ोन का थिकनेस 8.4 एम एम है और इसका वेट 204 ग्राम है।
इस फ़ोन का बैक पैनल ग्लास का दिया गया है। इसमें I P fifty three की रेटिंग मिल जाता है, यानी हल्का फुल्का पानी गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। फ़ोन में dual stereo speaker, 3.5 mm headphone jack और I R blaster मिल जाता है, यानी कि रिमोट की तरह यूज कर सकते हैं। इस फ़ोन में आपको एक साथ दो सिम या एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। यह phone 6.67 inch full H D plus super AMOLED display punch hole के साथ आता है। इसमें 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। यह एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 मिलता है। इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा। वीडियो रिकॉर्डिंग के शौकीन फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है, इससे भी फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 5G का चिपसेट लगा हुआ है। इसमें 5G के 8 बैंड दिए गए हैं। इस फोन में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी लगा हुआ है और उसी को चार्ज करने के लिए 67 वाट का फास्ट चार्जर आपको मिल जाता है।
अब इस फ़ोन के प्रोज की बात करते हैं तो इसका बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन बहुत अच्छे से दिया गया है और इसका डिस्प्ले बेस्ट इन क्लास है और इसमें 67 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है, जिससे बैटरी बहुत फास्ट चार्ज होती है। इस फोन में 108 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, जो बहुत अच्छी बात है। इससे जो इमेज निकल के आते हैं बहुत शार्प और क्लियर होते हैं। इसका प्रोसेसर भी बहुत बेस्ट है, इसमें आप किसी भी तरह का गेम खेल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें पांच चीज़ें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन, दूसरा है डिस्प्ले, तीसरा है कैमरा, चौथा है प्रोसेसर और पांचवा है 67 वाट का फास्ट चार्जर। अब इस फोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इसके यूआई में हल्के फुल्के एड्स और ब्लडवेयर आते हैं और इसके कैमरे में कुछ इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। चैनल पे पहली बार आए हुए हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑन कर देना। ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियो आप सबके लिए हम लाते रहते हैं। अगला फ़ोन है Realme 9 Pro 5G, जिसकी प्राइस है सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। इस फ़ोन का थिकनेस 8.5 एम एम है और इसका वेट एक सौ पंचानवे ग्राम है।
इसका बैक पैनल ग्लास के साथ आता है। इस फ़ोन में एक साथ दो सिम या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इस फ़ोन में सिंगल स्पीकर और साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है। इस फ़ोन में 6.6 inch full H D plus I P S display punch hole के साथ दिया गया है।
इसमें 120 ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको मिल जाता है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का आपको मिल जाता है। इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 5G का प्रोसेसर दिया गया है। इसमें 5G के छः बैंड दिए गए हैं। इस फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच बैटरी लगा हुआ है और इसी को चार्ज करने के लिए 33 वाट का फास्ट चार्जर आपको मिल जाता है।
अब इस फ़ोन के प्रोज की बात करते हैं तो इसका डिस्प्ले और बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छे से दिया गया है। इसमें जो इमेजेस निकल के आते हैं बहुत शार्प और क्लियर होते हैं। इस फ़ोन का प्रोसेसर बहुत ज़बरदस्त दिया गया है। इसमें किसी भी तरह का गेम आप खेल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और इसका कैमरा बेस्ट क्वालिटी का है। इसमें जो इमेजेस निकल के आते हैं बहुत क्लियर और शार्प होते हैं। इस फ़ोन में चार चीज़ें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है डिस्प्ले, दूसरा है कैमरा, तीसरा है प्रोसेसर और चौथा है बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन। अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट नहीं दिया गया है और इसमें सिंगल स्पीकर दिया गया है। अगला फ़ोन है Motorola Moto G eighty two five G, जिसकी प्राइस है इक्कीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। इस फ़ोन का थिकनेस seven point nine M M है और इसका वेट एक सौ तिहत्तर ग्राम है।
दोस्तों, यह 6.6 inch full H D plus P OLED display 120 twenty hertz refresh rate के साथ आता है। इस फ़ोन में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन और एच डी आर टेन का भी सपोर्ट दिया गया है। स्टीरियो स्पीकर के साथ डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट मिलता है। और दोस्तों, इतना ही नहीं, फोर जी कैरियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट दिया गया है। इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा मिल जाता है। फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है। फ्रंट और बैक कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर मिलता है। 5G के तेरह बैंड के साथ आता है। इस फोन में हाइब्रिड सिम स्लॉट और साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है। इस फोन में पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ बॉक्स के अंदर थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है।
इस फोन के प्रोज की बात करते हैं तो यह सेट पतला होने के साथ साथ बहुत अच्छा और प्रीमियम दिखाई देता है। इसका डिस्प्ले क्वालिटी बेस्ट है क्योंकि इसमें पी ओलेड डिस्प्ले और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी मिलता है। प्रोसेसर तो बेस्ट है, उसके साथ साथ कैमरा भी बहुत ज़बरदस्त दिया गया है। इसमें ओ I S का भी सपोर्ट मिलता है। पांच चीज़ें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन, दूसरा है डिस्प्ले, तीसरा है कैमरा, चौथा है प्रोसेसर और पांचवा है बैटरी। अब इस फोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट नहीं दिया गया है। अगला फोन है one plus Nord C E two lite, जिसकी प्राइस है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। इस फोन का थिकनेस eight point five M M है और इसका वेट एक सौ पंचानवे ग्राम है।
फ़ोन में 6.59 inch full H D plus I P S display punch hole के साथ आता है। 120 ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आता है और वाइट वाइन एल वन का भी सपोर्ट मिल जाता है। अब इस फ़ोन के कैमरे की बात करें तो इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको दिया गया है। मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल।
का, टू मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और टू मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का मिल जाता है, इससे भी फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का 5G चिपसेट लगा हुआ है, जो बहुत अच्छा प्रोसेसर है। इसमें 5G के पांच बैंड दिए गए हैं। इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, 3.5 mm ऑडियो जैक मिल जाता है और सिंगल मोनो स्पीकर आपको दिया गया है। साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। इस फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच बैटरी लगा हुआ है और इसी को चार्ज करने के लिए 33 वाट का फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिल जाता है।
अब इस फ़ोन के प्रोज की बात करते हैं तो इसका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है और इसका कैमरा बेस्ट क्वालिटी का है। इसका डिस्प्ले भी अच्छा मिल जाता है। यहाँ पे तीन चीज़ें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है डिस्प्ले, दूसरा है प्रोसेसर, तीसरा है कैमरा। अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें 4K वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट नहीं दिया गया है। इस फ़ोन में अल्ट्रा वाइड कैमरा भी नहीं मिलता है। इस फ़ोन में सिर्फ सिंगल स्पीकर दिया गया है। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑन कर देना। ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियो आप सबके लिए हम लाते रहते हैं। अगला फ़ोन है Samsung Galaxy M fifty two five G, जिसकी प्राइस है बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। इस फ़ोन का thickness seven point four M M है और इसका वेट एक सौ तिहत्तर ग्राम है।
तो यह 6.7 inch full H D plus super AMOLED display punch hole के साथ आता है और इसके साथ 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम 800 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 मिल जाता है। इसके बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 5 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा के लिए 32 मेगापिक्सल का कैमरा आपको मिल जाता है। वीडियो रिकॉर्डिंग के शौकीन फ्रंट और बैक कैमरे से 4K में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 778G का 5G चिपसेट लगा हुआ है। बहुत पावरफुल चिपसेट है। 11 5G बैंड को सपोर्ट करता है। इसमें 4GB तक वर्चुअल रैम बढ़ा सकते हैं। यह फ़ोन हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ आता है, यानी एक साथ दो सिम या एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। यह सिंगल मोनो स्पीकर के साथ आता है। इसमें 3.5 mm हेडफोन जैक नहीं है। पाँच हज़ार एम एच बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए बॉक्स के अंदर 15 वाट का चार्जर मिल जाता है।
अब इस फ़ोन के प्रोज की बात करते हैं तो इसका डिस्प्ले ज़बरदस्त दिया गया है। आप सभी को पता ही होगा कि सैमसंग का डिस्प्ले बहुत बेस्ट क्वालिटी का होता है। इसका परफॉर्मेंस बहुत स्मूथ और अच्छा है। 5G के 11 बैंड दिए गए हैं, जो बहुत अच्छी बात है। इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। इससे जो इमेजेस निकल के आते हैं बहुत शार्प और क्लियर होते हैं। यह फ़ोन बहुत पतला है और इसका वेट भी बहुत कम है। जिन लोगों को पतला फ़ोन पसंद है उनके लिए यह फ़ोन बहुत बेस्ट है। यहाँ पे छः चीज़ें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है डिस्प्ले, दूसरा है प्रोसेसर, तीसरा है कैमरा, चौथा है लाइट वेट और स्लिम, पांचवा है बैटरी और छठवां है 5G के 11 बैंड।
अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें 3.5 पॉइंट mm हेडफोन जैक नहीं दिया गया है और इस फ़ोन में सिंगल स्पीकर दिया गया है। इस फ़ोन को चार्ज करने के लिए सिर्फ 15 वाट का चार्जर दिया गया है, जिससे चार्ज बैटरी को चार्ज करने में काफ़ी समय लग जाता है। अभी हमने बीस हज़ार के रेंज में Best Smartphone के बारे में आप लोगों को बताया। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और बेल आइकन को ऑन कर देना। ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियो आप सबके लिए हम लाते रहते हैं।